चेलों को जब जब परमेश्वर मिले उनने कहा कि मेरे पीछे चलो उसके पीछे चलने का मतलूब क्या है? उसके जैसा बनना, वैसा जीवन जीना जैसा वो जीता था जैसा उसमें मनुश्य के रूप में आकर इस प्रिथवी पर जैसा जीवन बिताया हमें ऐसा जीवन बितान है और अगर आपको ऐसा जीवन बितान है तो फिर आप वो पंजाबी सौंग नहीं सुन सकते आप उन गानों पे रील्स नहीं बना सकते आप अपनी बलेसिंग्स को ऐसे शो आफ नहीं कर सकते जैसे लोग कर दें दिखावती रूप आप नहीं अपना सकते चाहे वो इंस्टाग्राम पे हो चाहे वो कहीं भी हो आप गालिया नहीं निकाल सकते आप किसी का बुरा नहीं कर सकते अगर आप रभी इश्यू मसी के पीछे चलना चाहते हैं तो प्रभू ने कहा कि आपको sacrifice करना पड़ेगा Paulus कहता कि अपने उन अंगों को काट डालो कौन से वेबी चार के, लुचपन के, चोरी के, निंदा के, जगडे के, क्रोध के उन अंगों को Paulus कहता काट दो क्यों काट दो क्योंकि अब जो हम शरीर में जीवित हैं हम परमेश्वर के लिए जीवित हैं, हम अपने डिजायर्स के लिए जीवित नहीं हैं अब हम जो शरीर में जीवित हैं, हम इसलिए जीवित हैं ताकि हम अपने शरीर के द्वारा परमेश्वर के नाम को महिमा दे सके उसके नाम को ग्लोरिफाई कर सके, हलेलुया